गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे डाइफ्रैक्शन या विवर्तन की बात करेंगे। तो विवर्तन की घटना क्या होती है उसके बारे में हम पहले देखेंगे। तो आपको दिख रहा है जैसा कि नोट्स में भी लिखा हुआ है, कह रहा है कि यदि हम आपके आपके घर के भीतरी किसी भाग में बैठे हुए हों, कोई घर है हमारा इस तरह से बना हुआ है, उसके भीतरी भाग में हम अंदर यहाँ बैठे हुए हैं, ठीक है। फिर इसके बाद क्या कह रहा है, बाहर कोई बैंड बज रहा है, यहाँ पर बैंड बज रहा है, ठीक है। ये बैंड बजाने वाले लोग हैं, यहाँ पर कुछ लोग हैं, ठीक है भाई। अब यहाँ से आवाज़ चल के आती है और क्या होती है, आपके घर के अंदर भी आ जाती है, ठीक है। तो कह रहा है इसी प्रकार यदि हम किसी दीवार की एक ओर खड़े हों तो दूसरी ओर खड़ा कोई व्यक्ति हमें पुकारता है। जैसे हम कह दें कि यहाँ हम यहाँ पर ये दीवार है, इस पर हम खड़े हैं और इस तरफ हम हैं, दूसरा व्यक्ति है, तो वो क्या करता है, पुकारता है तो हमें यहाँ पर आवाज़ सुनाई दे जाता है, जबकि बहुत ऊंची दीवार होने के बाद। तो इन घटनाओं से स्पष्ट होता है कि तरंगे, ध्वनि तरंगे अपने मार्ग में आने वाली अवरोधों, दीवार, दरवाजे, खिड़कियां आदि किनारों पर मुड़कर उनसे पीछे की ओर निकल जाती हैं, ठीक है भाई, पीछे की ओर निकल जाती हैं। तो अब आपको पता चला कि हमारा ध्वनि क्या है, तरंग है। तो तरंगों का अपने मार्ग में आने वाले अवरोधों के किनारों पर मुड़ जाने की घटना जो होती है वो क्या कहलाती है, विवर्तन कहलाती है। तो विवर्तन समझ में आ गया कि किसी भी तरंग का अपने सीधी, जैसे एक ऋजुरेखीय पथ पर गति कर रही है और अपने मार्ग से मुड़ करके दूसरे तरफ चली जाना या मुड़ जाने की घटना को, अपने मार्ग से आने वाले अवरोधों के किनारों से मुड़ जाने की घटना को हम क्या कहते हैं, विवर्तन कहते हैं। अब प्रकाश का विवर्तन हम देखते हैं कि प्रकाश का विवर्तन क्या है। तो हम जानते हैं कि प्रकाश तरंग है। सोलह सौ अठहत्तर ईस्वी में हाइगेंस ने तरंगिका सिद्धांत के माध्यम से हमें समझाया था कि प्रकाश क्या है, तरंग प्रकृति की है, ठीक है। अब प्रकाश एक तरंग है तो इसमें भी संभव है कि विवर्तन होना चाहिए दैनिक जीवन में, लेकिन हमने कहीं देखा नहीं है कि ऐसा प्रकाश कहीं मुड़ता हुआ देखा नहीं हमने। तो देखिए क्या कारण है, तो दो कारण इसमें स्पष्ट किए गए हैं कि कोई अपारदर्शी, अपारदर्शी मतलब कोई कागज ले लिया उसमें कोई पार नहीं होती प्रकाश, प्रकाश पार होगी नहीं होगी, ठीक है भाई। तो कह रहा है कि अगर इस पर पूरे प्रकाश पड़ेंगे तो आप देखेंगे कि ये मुड़ के प्रकाश इधर नहीं जाएगी, इधर नहीं जाएगी, क्या होगा, इसी कागज का यहाँ पर पीछे क्या बना देगी, छाया बना देगी। इससे हमें पता चलेगा कि भाई प्रकाश सीधी रेखा में चलती है। दूसरा क्या कह रहा है, यदि प्रकाश स्रोत के सामने कोई रेखा छिद्र रख दिया जाए तो समरूप प्रतिरूप बनता है। यानी हम कहते हैं कि यहाँ प्रकाश स्रोत है, लैंप है हमारा रखा हुआ, अगर हम कहते हैं यहाँ लैंप रखा हुआ है, ठीक है भाई, जल रहा है, इसके मार्ग में हमने क्या कहा कि एक कागज़ है, कागज़ में क्या है, बहुत छोटा सा छिद्र है। अगर हम यहाँ से प्रकाश इसमें से गुजरता है तो देखते हैं यहाँ पर भी एक गोलाकार बनता है, ठीक है। तो इस तरह से हमें पता चलता है उतना ही क्षेत्र प्रकाशित पाया जाता है जितना क्षेत्र इसका आपका पाया जाता है छिद्र का, ठीक है। लेकिन अब ये दोनों घटनाएं क्या प्रदर्शित करती हैं कि ये रेखीय गति गमन करती है प्रकाश, ठीक है।
अब हम वास्तव में देखने के लिए क्या करते हैं? वास्तव में देखने के लिए हमने यहाँ पर देखा कि एक स्ट्रक्चर बना हुआ है। ये देखते हैं बहुत सारी प्रकाश तरंगें इधर से आ रही हैं और बहुत बारीक छिद्र है जिसे हम रेखा छिद्र कहते हैं, स्लिट कहते हैं। तो उससे क्या होता है, प्रकाश तरंगें निकलने के पश्चात क्या होती हैं, फैल जाती हैं। तो हमें क्या होगा, इसके लिए कुछ कंडीशंस दिए होंगे। तो इस घटना को हम क्या करेंगे, प्रकाश तरंगों के फैल जाने के मुड़ने की। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर बहुत तीक्ष्ण किनारे हैं, यहाँ पर देख रहे हैं बहुत बारीक छिद्र है। तो इनसे टकराने के पश्चात क्या होता है, वो प्रकाश की किरण क्या होती है, सभी दिशाओं में फैल जाती है। तो प्रकाश तरंगों की अपनी तरंग दैर्ध्य की कोटि के, अब ये जो आपको दिख रहा है, ये जो छिद्र है उसकी लंबाई कितनी होगी, लैम्डा के। लैम्डा क्या है, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य। अगर उससे ज़्यादा हो गई तो यह घटना आप नहीं देख सकते। जैसे कुर्सी मेज से टकराने के बाद प्रकाश नहीं ना मुड़ता है, लेकिन आप देखेंगे कि बहुत बारीक छिद्र आपके घर में हो, छत में, और सुबह सुबह धूप आ रही हो तो देखते हैं ऊपर तो बहुत बारीक छिद्र होता है, नीचे बहुत चौड़ी पट्टी बन रही होती है। तो आपको समझ में आ जाता होगा कि प्रकाश की किरणें कोनों पर मुड़ जाती। तो यही है, अवरोधों अथवा छिद्र के कारण तीक्ष्ण किनारों पर आंशिक रूप से मुड़ जाने की घटना को हम क्या कहते हैं, प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा। अब हम देखते हैं इसके लिए शर्तें क्या-क्या हैं। ठीक है, तो शर्तें होती हैं, अभी आपने देखा कि तरंग दैर्ध्य की कोटि का होना चाहिए, क्या, रेखा छिद्र। ठीक है भाई, सिंपल सी बात। अब देखिए प्रकाश के विवर्तन के अध्ययन के करने के लिए हमें दो समायोजन प्रयुक्त किए जाते हैं, पहला फ्रेनल विवर्तन और दूसरा फ्रॉनहोफर। तो फ्रेनल क्या है, तो देखेंगे फ्रेनल के बारे में, फ्रेनल विवर्तन। तो देखते हैं कि यहाँ पर एक रेखा छिद्र है, यहाँ देख रहे हैं ये रेखा छिद्र है आपका, ठीक है। इसमें प्रकाश आ रही है कहीं से और कहीं जा करके फोकस हो रही है, लेकिन देख रहे हैं प्रकाश स्रोत और जो रेखा छिद्र के बीच की दूरी है वह क्या है, निर्धारित है, बहुत कम दूरी है। यानी कहते हैं कि ये अपरिमित नहीं है, परिमित है, मापने योग्य है, परिमित है, ठीक है, ठीक। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर रेखा छिद्र और पर्दे के बीच की दूरी, तो यहाँ भी कोई खास दूरी नहीं है, अर्थात प्रकाश अपने आप ही जाकर के उस बिंदु पर फोकसित हो जा रही है, उसे फोकस करने के लिए हमें लेंस की आवश्यकता नहीं पड़ रही है। तो उस घटना को हम क्या कहते हैं, फ्रेनल विवर्तन की घटना, ठीक है भाई। लेकिन अगर हम दूसरे केस में जाएं कि प्रकाश स्रोत भी अनंत पर हो, जैसे सूरज चंद्रमा हो, तो हमसे बहुत दूर होंगे। फिर उसके बाद अगर हम किसी छिद्र से आ रही है प्रकाश तो वह भी पर्दे से बहुत दूर है। तो इस प्रकार से हम उनके बीच में उसे प्रकाश को फोकस करने के लिए क्या लगाते हैं, लेंस लगाते हैं। तो इस प्रकार की व्यवस्था को हम क्या कहते हैं, इस प्रकार की पूरी व्यवस्था जो होती है उसे हम फ्रॉनहोफर विवर्तन कहते हैं। कल हम फ्रॉनहोफर विवर्तन और इसके सहायता से हम देखेंगे निम्न प्रकाश के निम्निष्ठ तथा उच्चिष्ठों की स्थिति प्राप्त करने की विधि। तो आज के लिए हम इतना ही बात करेंगे, कल फिर देखते हैं इसके लिए व्यंजक प्राप्त करेंगे।